स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम RRB group D के previous year पूछे गए कुछ क्वेश्चन को मैंने सेलेक्ट किया है, जो क्वेश्चन बार-बार RRB group D के एग्जाम में रिपीट हुए हैं। तो मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊंगा और उस क्वेश्चन से जितने भी रिलेटेड बेसिक होंगे उस सभी को मैं इस वीडियो में एक क्वेश्चन है बहुत सारे आपको मैं बेसिक को बता दूंगा, जिससे कि उस चैप्टर के कोई भी क्वेश्चन होगा आपको सॉल्व करने में काफ़ी आसानी होगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि GROUP D के बहुत सारे मैं इस चैनल पर क्वेश्चन previous year को सॉल्व करवा चुका हूँ और भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते रहेंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है नंबर सीरीज से। RRB group D में बहुत सारे नंबर सीरीज, मतलब हर शिफ्ट में एक या दो मिनिमम पूछे गए हैं। तो देखिए इससे इसको कैसे पहचानेंगे कि सीरीज क्या है। सीरीज पहचानने के एक ट्रिक होता है। क्या होता है, अगर सपोज कर लीजिए कोई नंबर है A B C, drastically increase कर रहा है, मतलब जैसे मान लेते हैं यहाँ पर टेन है, यहाँ पे हंड्रेड हो गया, यहाँ पे थ्री हंड्रेड हो गया, तो इस तरह का अगर नंबर दिया हुआ है तो समझ लीजिए ये ड्रास्टिकली इंक्रीज कर रहा है, मतलब किसी न किसी नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा होगा। ठीक, अगर यही नंबर जस्ट इसके अपोजिट होगा, मतलब ड्रास्टिकली डिक्रीज कर रहा है, तो किसी नंबर से डिवाइड हुआ होगा। लेकिन अगर नंबर लेवल में चल रहा है, मतलब थोड़ा कुछ थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा कम हो रहा है, तो यहाँ पर प्लस माइनस का ट्रिक होगा, मतलब प्लस माइनस का लॉजिक होगा। तो देखिए पहले सीरीज में तो बहुत सारे सीरीज पूछे गए हैं RRB group D का। इस लॉजिक को अप्लाई करके आप बनाइएगा तो आसानी से आपको समझ में आएगा। देखिए फर्स्ट में क्या दिया हुआ है, थर्टी फोर, आगे है फोर्टी सिक्स, फिर फिफ्टी एट और सेवेंटी। तो अब इसको देखने पता चल जाता होगा ये काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज नहीं कर रहा है, मतलब लेवल में चल रहा है, मतलब कुछ प्लस माइनस का होगा। देखिए थर्टी फोर फोर्टी सिक्स आएगा, कैसे आएगा, प्लस ट्वेल्व एड हुआ होगा। फिर फोर्टी सिक्स से फिफ्टी एट मतलब फिर ट्वेल्व एड हो गया है। फिर देखते हैं फिफ्टी एट सेवेंटी मतलब ट्वेल्व फिर से एड हुआ है, मतलब लॉजिक समझ में आ गया, ट्वेल्व ट्वेल्व सब में ऐड हो रहा है, मतलब सेवेंटी में बारह को हम ऐड कर लेंगे, कितना हो जाएगा एट्टी टू, तो एट्टी टू हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है द्विघात समीकरण से, मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्वेश्चन दिया गया है। इसमें पूछा गया है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसके मूल अल्फा और बीटा दिया गया है, तो वह कौन सा समीकरण है जिसके मूल अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर होंगे। देखिए एक चीज़ ध्यान रखना है, सपोज कर लीजिए आपको एक समीकरण दिया हुआ है a x square plus b x plus c is equal to zero. ठीक है, एक द्विघात समीकरण मतलब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। सपोज कर लेते हैं अगर अल्फा और बीटा इसके दो मूल हैं, ध्यान रखिएगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसके दो मूल होंगे, अगर क्यूबिक होगा तो तीन, बाई क्वाड्रेटिक होगा तो चार। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसके दो मूल होंगे, उसको मान लिया हमने अल्फा और बीटा। ठीक है, तो दोनों जो मूल हैं उसके सम क्या हो जाएगा, माइनस बी बाय ए, और दोनों का प्रोडक्ट सी बाय ए। बस इसको आप ध्यान रखिएगा, मतलब दोनों का सम हो जाएगा एक्स का कोफिशिएंट माइनस एक्स का कोफिशिएंट बाय एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, ठीक, और दोनों का प्रोडक्ट जो कांस्टेंट नंबर होगा वो बाय एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर ये समीकरण दिया होगा तो हम मूल का सम, मतलब मूल का सम और मूल का प्रोडक्ट हम निकाल सकते हैं। लेकिन जस्ट इसके अपोजिट अगर हमें ये दे दिया हो, अगर हमें दे दिया हो दो मूल अल्फा और बीटा है, दो मूल अल्फा और बीटा हैं, तो इसके समीकरण क्या होंगे, इसके द्विघात समीकरण क्या होंगे, तो फार्मूला हो जाएगा इसका x square minus alpha plus beta दोनों का sum into x plus alpha into beta. बस इसी दो यहाँ पर रूल्स को यूज करना है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। X square minus alpha plus beta दोनों जो मूल होगा उसके sum into x plus alpha into beta, बस इसी को यूज करना है और हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसको ध्यान रखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन इसे दो तीन क्वेश्चन इसे बन जाते हैं आपको। ठीक है, तो मैंने इस इसमें बता दिया है। चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या कहा गया है, अगर एक समीकरण है और अल्फा बीटा इसके मूल है तो हम इस यहाँ से अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्या आ जाएगा, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू माइनस बी बाय ए, मतलब माइनस बी मतलब एक्स का कोफिशिएंट माइनस दो बाय ए मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट एक है, मतलब ये कितना हो जाएगा दो। और दोनों का प्रोडक्ट भी निकाल सकते हैं, अल्फा इंटू बीटा क्या होता है सी बाई ए मतलब माइनस वन बाय वन, मतलब माइनस वन आ गया। हमें वह समीकरण निकालना जिसका मूल अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर दिया हुआ हो, मतलब किसी भी समीकरण को निकालें क्या चाहिए हमें, दोनों के सम, मतलब दोनों मूल के सम और दोनों मूल के प्रोडक्ट, मतलब हमें alpha square plus beta square निकालने होंगे और alpha square into beta square हमें निकालने होंगे। ठीक है, तो अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर कैसे निकलेगा, इस इसी के समीकरण को हमें यूज करना है और निकालना है। देखिए इसको अगर हम दोनों तरफ स्क्वायर कर लेंगे तो अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर वैल्यू निकल जाएगा। देखिए इसको स्क्वायर कीजिए दोनों तरफ तो कितना हो जाएगा, alpha square plus two alpha into beta plus beta square is equal to चार। ठीक है, तो alpha square plus beta square is equal to कितना हो जाएगा, चार माइनस दो इंटू अल्फा इंटू बीटा। देखिए अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू कितना दिया है, माइनस एक, तो मतलब माइनस धरा कितना हो गया, प्लस दो, यानी कितना हो गया छः। Alpha square beta square value कितना हो जाएगा, छः। तो चलिए अब हम निकाल लेते हैं समीकरण। समीकरण क्या होगा, एक्स स्क्वायर माइनस दोनों के सम, दो जो दोनों मूल दिए हैं दोनों मूल के सम एक्स प्लस अल्फा, दोनों का प्रोडक्ट अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर। वैल्यू पुट कर लीजिए, x square minus alpha square beta value कितना दिया है सिक्स, तो मतलब minus six x plus alpha square beta square. देखिए alpha into beta value minus one दिया हुआ है, तो अल्फा स्क्वायर दोनों का स्क्वायर कर लेंगे कितना होगा प्लस वन, मतलब x square minus six x plus one. देखिए x square minus six x plus one इस ऑप्शन में कहीं नहीं है, क्योंकि आपको क्वेश्चन में लिख दिया है कि जो क्वेश्चन है में कुछ एरर था, जिस कारण से आपको आंसर मतलब इस चार ऑप्शन में से कोई भी आंसर नहीं है, मतलब हमारा आप जो करेक्ट आंसर होगा ये हो जाएगा, हमारा correct answer x square minus six x plus one आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन ये समझ में आया आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तब कमेंट करके हमें ज़रूर बता दें। देखिए अगला क्वेश्चन सेम है, पिछले क्वेश्चन से रिलेटेड है। एक समीकरण दिया हुआ है कि मूल में से एक मूल है x is equal to two, तो दूसरा मूल निकालना। देखिए सीधा है, द्विघात समीकरण इसके दो मूल होंगे, एक मूल दिए हुए हैं दूसरा मूल निकालना है। देखिए अगर कोई समीकरण है, सपोज कर लेते हैं x square plus b x plus c is equal to zero, अगर ये समीकरण है इसके दो मूल होंगे और मान लेते हैं अल्फा और बीटा, अगर ये दो मूल है तो ये दो मूल इस समीकरण को सेटिस्फाई करेगा। ठीक, तो इसमें हम वैल्यू पुट कर देते हैं। अगर x is equal to two है तो इसको सेटिस्फाई करेगा, तो यहाँ से हम के के वैल्यू निकाल लेते हैं। चलिए देखिए x के वैल्यू टू पुट करेंगे कितना हो जाएगा, चार minus forty eight plus k is equal to zero, तो ये कितना हो जाएगा माइनस चौवालीस, तो के की वैल्यू कितना जाएगा चौवालीस। अगर जब के का वैल्यू फोर्टी फोर आ गया तो इस के का वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर लेंगे, कितना हो जाएगा x square minus twenty four x plus चौवालीस इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब क्या करना है, इसको आप गुणनखंड करके निकाल लीजिए। तो कैसे हो जाएगा x square minus twenty two x minus two x plus चौवालीस is equal to zero. Common ले लीजिए तो एक्स का वैल्यू कितना जाएगा आपको दो आ जाएगा और बाईस आ जाएगा। दो तो ऑलरेडी हमें दिया हुआ है, दूसरा मूल हमारे कितना हो जाएगा बाईस हो जाएगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है पाई चार्ट से।
देखिए पाई चार्ट के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना चाहिए। देखिए इसमें एक पाई चार्ट दिया हुआ है, इसमें बता दो हज़ार सत्रह दो हज़ार में दो हज़ार सत्रह दिसंबर में विभिन्न बैंक का एनपीए को दर्शाया गया है इस चार्ट में। हमें क्वेश्चन पूछा गया है, यदि सभी बैंक के अंतर्गत कुल एनपीए 300 लाख करोड़ है तो दिसंबर 2017 तक बैंक ई का एनपीए कितना होगा। देखिए बैंक ई कितना परसेंट है, 20%। सिंपल है, अगर 300 लाख करोड़ है इसका 20% हमें निकाल दीजिए, बस सिंपल है। कितना होगा, दो जीरो कैंसिल, कितना होगा ट्वेंटी थ्री या सिक्सटी, यानी सिक्सटी लाख करोड़ बैंक ई का एनपीए होगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है रेशियो प्रोपोर्शन से। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, ए रेशियो बी दिया हुआ है आपको तेरह रेशियो दस, बी रेशियो सी दिया हुआ है छः रेशियो तेरह। देखिए निकालना है हमें A ratio B ratio C का वैल्यू। देखिए ए बी तो यहाँ भी दिया है, बी सी, इसको हमें कंबाइंड करना है दोनों रेशियो को। कंबाइंड कब होगा, देखिए बी यहाँ पर दस दिया हुआ है और सी यहाँ पर कितना, सॉरी बी यहाँ पर छः दिया है, दोनों अगर ये बराबर होगा तो हम इसको कंबाइंड कर सकते हैं। बराबर कब होगा, देखिए छः और दस का एलसीएम ले लीजिए, तीस हो जाएगा, मतलब दोनों को तीस ले आइए, तीन से इसको मल्टीप्लाई कीजिए, इसको दो पाँच से कर दीजिए, बस आंसर आ जाएगा। तो तीन से करेंगे कितना होगा, उनचालीस रेशियो तीस, और ये कितना हो जाएगा तीस रेशियो सिक्सटी फाइव, मतलब कंबाइन कर लीजिए अब उनचालीस रेशियो तीस रेशियो पैंसठ, उनचालीस रेशियो तीस रेशियो पैंसठ हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए एच सी एफ से बहुत सारे, एच सी एफ और एल सी एफ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो एक क्वेश्चन मैं लिया एच सी एफ से, देखिए देख चौवन दिया हुआ है, छियासठ है और नब्बे का एच सी एफ निकालना है। एच सी एफ का मतलब ही होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब तीनों में जो सबसे हाईएस्ट कॉमन नंबर होगा उसको निकालना होता है। देखिए इसको तो ऐसे भी निकाल लीजिए, या तो ऑप्शन से यूज कीजिए जो सभी में कॉमन आ जाए हाईएस्ट नंबर वही हो जाएगा। जैसे कि इसमें देखिए तीन ऑप्शन है, नाइन है, नाइन देखिए सब में कॉमन है, इसमें तो हो जाएगा नाइन, नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर, ये नाइन से नहीं कट रहा, ये नाइन से कट रहा है, तो मतलब एच सी एफ तो नाइन होगा नहीं। थ्री देखिए थ्री चौवन कट जाएगा, छियासठ भी कट जाएगा और नब्बे भी कट जाएगा। लेकिन अब देखिए थ्री हो सकता है एच सी एफ, लेकिन थ्री से कोई बड़ा नंबर जो कि इसमें भी डिविजिबल हो, ती, तीनों को डिवाइड कर रहा हो। देखिए नौ तो है नहीं, छः को देखिए छः काट रहा है क्या, चौवन को काट देगा, छियासठ भी कट जाएगा और नब्बे भी कट जाएगा, मतलब छः हमारा एच सी एफ हो जाएगा। या फिर इसको फैक्टराइज भी कर लीजिए। देखिए चौवन को कैसे करेंगे, तीन का क्यूब इंटू दो फैक्टराइज हो जाएगा, छियासठ कैसे होगा, तैंतीस यानी ग्यारह छक्के, मतलब ग्यारह गुने तीन गुने दो, नब्बे कितना हो जाएगा दस नब्बे, मतलब पाँच दो और तीन का स्क्वायर। सभी में कॉमन, देखिए इसमें दो है, इसमें दो है, इसमें भी दो है, मतलब दो तो हो ही गया एक। तीन देखिए तीन इसमें भी, तीन इसमें भी और तीन इसमें, मतलब तीन का पावर एक ही कॉमन है सिर्फ, तो तीन मतलब तीन दूनी छः, इसे भी निकाल सकते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन भी वही है, रिमाइंडर थ्योरम से है। द्विघात समीकरण दिया हुआ है जो x माइनस सात से विभाजित किया जाता है तो पैंतीस से, देखिए सेम क्वेश्चन है ये भी, x square plus a x plus b दिया हुआ है। अगर सपोज कर लेते हैं, अगर हम इसको किसी नंबर से डिवाइड करते हैं, ठीक है, अगर हम किसी नंबर से डिवाइड कर देंगे तो क्या होगा, अगर एग्जैक्टली किसी नंबर से डिविजिबल हो जाएगा तो इसका रिमाइंडर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं है इसका मतलब क्या होगा, जो नंबर बच रहा है वही नंबर इसका क्या हो जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा। तो यही क्वेश्चन है इसमें। क्वेश्चन में एक द्विघात समीकरण दिया गया है और उसमें बताया अगर x माइनस सात से डिवाइड किया जाता है तो पैंतीस शेष बच जाता है, मतलब x minus seven is equal to zero put कर लीजिए तो x की वैल्यू सात हो जाएगा। मतलब सात अगर इस समीकरण में पुट कर देंगे जो वैल्यू बच के आएगा वो पैंतीस होगा, तो पुट पुट कीजिए उनचास हो जाएगा। एक्स के स्थान पर सात रखना है तो सात ए हो जाएगा plus b is equal to पैंतीस, तो कितना हो जाएगा seven a plus b is equal to minus चौदह। सेम यही है, x square plus b x plus a को अगर सात एक्स माइनस सेवन से डिवाइड करेंगे तो इकतीस शेषफल बचता है, उसे पुट कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा उनचास plus seven b plus a, ये कितना से बचता है इकतीस, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा seven b plus a is equal to minus अठारह हो जाएगा। इसको और इसको ऐड कर लीजिए तो कितना हो जाएगा एट ए और एट बी, मतलब eight a plus eight b is equal to बत्तीस माइनस बत्तीस हो जाएगा। एट कॉमन लीजिए तो कितना हो जाएगा a plus b is equal to minus बत्तीस। ए प्लस बी की वैल्यू ही हमें निकालना था, एक वैल्यू कितना जाएगा ए प्लस बी का माइनस चार, तो माइनस चार हमें दिया हुआ है, माइनस चार इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला है लाभ और हानि से। बहुत सारे क्वेश्चन लाभ और हानि से पूछे गए हैं, इसमें सेम लॉजिक अप्लाई कीजिएगा। एक है साईबाल ने आठ परसेंट हानि पर एक कमीज को तीन सौ पैंतालीस रुपये में बेचता है। मान लेते हैं उसका जो कॉस्ट प्राइस था कमीज का एक्स रुपीज़ था, उसको बिरानवे परसेंट पे बेचते हैं, मतलब आठ परसेंट घटा पे बेचते हैं तो तीन सौ पैंतालीस में बिकता है। तो यहाँ से मैं एक्स का वैल्यू निकाल लेते हैं तो कितना हो जाएगा तीन सौ पैंतालीस इंटू हंड्रेड बाई नाइन्टी टू। अब आगे क्वेश्चन कहा गया है बारह परसेंट प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए कितने रुपये में कमीज को बेचना चाहिए, मतलब इसको एक सौ बारह रुपये में बेचना है। हमें तो ये सी पी आ गया, ये सी पी आ गया, हम इसको बारह प्रतिशत लाभ पे बेचना है, बस एक सौ बारह परसेंट ऐड कर लेंगे। अब काट लीजिए, चार से काटिए अट्ठाईस चौका एक सौ बारह, तेईस चौके एक सौ बिरानवे, तेईस से काटिए तेईस एक कम ग्यारह एक सौ पंद्रह, मतलब पाँच छः, मतलब पंद्रह गुने अट्ठाईस आ गया। देखिए पंद्रह को अट्ठाईस कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए इसको पहले दो से मल्टीप्लाई करिए, कितना जगह तीस, इधर बच गया चौदह, तीस को चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे चौदह बयालीस, चार सौ बीस इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है परसेंटेज से। इसमें कहा गया है एक धूपबत्ती बनाने वाली कंपनी द्वारा व्यवसाय निम्नलिखित है, यानी कि व्यय जो है, व्यय करती है, खर्च जो है उसका निम्नलिखित, मतलब क्रय पे खर्च आती है चालीस परसेंट, कर्मचारी का वेतन देती है बीस परसेंट और रख रखाव के लिए चालीस परसेंट का खर्च आती है। यदि कहा गया है कंपनी वेतन के रूप में कुल पचास हज़ार रुपये भुगतान करती है तो उसके रख रखाव पर व्यय कितना आएगा। देखिए वेतन पे बताया गया है बीस परसेंट है, अगर बीस परसेंट इज इक्वल टू हमें दे दिया है पचास हज़ार, ठीक है। हम पूछा गया है रख रखाव का व्यय कितना हुआ, रख रखाव में दिया है चालीस परसेंट, कुछ करना नहीं है। चालीस परसेंट इज इक्वल टू कितना, बीस परसेंट इज इक्वल फिफ्टी थाउजेंड, चालीस परसेंट मतलब दो सौ मल्टीप्लाई कर ली, कितना हो जाएगा एक लाख रुपीज। कुछ था ही नहीं, ऐसे नहीं कि आप यहाँ से इसका पूरा खर्च निकाल लीजिए फिर उसका चालीस परसेंट निकालिए, ऐसे नहीं करना है, डायरेक्ट निकालिए, बीस परसेंट दिया हुआ है तो चालीस परसेंट कितना हो जाएगा। देखिए एक लास्ट क्वेश्चन है ट्रिगोनोमेट्री से, इसको कैसे बनाएंगे आप, या तो देखिए इसमें था सभी का ऑप्शंस को यूज कीजिए और वैल्यू को पुट के जो सेटिस्फाई कर जाएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो था ये टाइम लग जाएगा ज़्यादा, इसको ऐसे सॉल्व कर लीजिए। देखिए one plus tan square theta is equal to पता होगा सेक स्क्वायर थीटा होता है, मतलब यहाँ पर देखिए एट सेक स्क्वायर को हटा दीजिए तो one plus tan square theta हो जाएगा, टेन स्क्वायर एक्स, हमें एक्स की वैल्यू निकालना है, minus seven tan square x is equal to eleven दिया हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा, ब्रैकेट हटाएंगे तो कितना हो जाएगा एट और plus eight tan square x minus इतना है, कितना हो जाएगा टेन स्क्वायर एक्स बचेगा, और एट को उधर भेज देंगे कितना हो जाएगा थ्री, तो टेन एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, tan x is equal to root under three, मतलब टेन एक्स तो क्या है टेन सिक्सटी की वैल्यू कितना होता है थ्री होता है, मतलब एक्स वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा। चलिए तो इसमें करीब मैंने दस क्वेश्चन को लिया था, इसमें जो भी क्वेश्चन लिया गया वो बार बार रिपीटेड है, ठीक है। तो इस सारे क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। अगर आपको अभी भी कोई इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत आई हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दें।
तो चलिए इस वीडियो को हम यही कंप्लीट करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।